Hello dear, welcome to basics of physics. और आज हम बात करेंगे torque on a dipole in uniform electric field. ठीक है ना, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने डाइपोल को रखा है और उस पर टॉर्क की बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। डायग्राम यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है ताकि थोड़ा सा आसानी हो जाए। ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स हैं, ठीक है ना, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कैसी यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म का मतलब होता है कि हर पॉइंट पे जो वैल्यू है इलेक्ट्रिक फील्ड की वो सेम होनी चाहिए और जो डायरेक्शन वो भी क्या होनी चाहिए, सेम। तो ये जो लाइंस आप देख रहे हैं पैरेलल लाइंस, ये किसकी है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की, इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइंस है और कैसी यूनिफॉर्म है। ठीक है, अब बात करते हैं कि हमने डाइपोल इसमें रखा, डाइपोल को रखा है कुछ एंगल के साथ, ठीक है ना, डाइपोल को रखा है कुछ एंगल के साथ, मतलब जो डाइपोल है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ कुछ एंगल बना रहा है। ओके, चलिए एक जनरल एक्सप्रेशन के लिए, और हमको पता है डाइपोल के बीच का गैप कितना होता है, ट्वाइस ऑफ एल, ठीक है ना, तो ये इसका सेंटर पॉइंट हो गया, ठीक है ना, यहाँ एल और यहाँ पे एल। ओके, नाउ अगर मैं इस डाइपोल की लेंथ के हिसाब से, ठीक है ना, इस लेंथ के कुछ कंपोनेंट ले लूँ साइन और कॉस में, तो मेरे हिसाब से ये कंपोनेंट क्या आएगा, ये वाला कंपोनेंट जो परपेंडिकुलर अब कितना आएगा, टू एल साइन थीटा। हम यहाँ पे साइन का फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, sine theta is equal to है ना परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा हमारा, यहाँ से निकल जाएगा ये परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट, ओके, जिसकी हमको ज़रूरत पड़ेगी। अब बात ये हो रही है कि ये जो डाइपोल रखा है इस पर दो चार्जेस होते हैं, कौन कौन से, माइनस और प्लस, यानी कि equal and opposite charges are separated और सम डिस्टेंस टू एल, है ना। तो ये डाइपोल की सिचुएशन है। तो देखिए जो चार्ज प्लस का है उस पर एक फोर्स लगाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है ना, in the direction of self, यानी कि in the direction of electric field में ही क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा किस पे, प्लस क्यू चार्ज पे, ठीक है ना। और जो माइनस वाला क्यू चार्ज है उस पर क्या लगेगा, opposite to the direction of electric field एक फोर्स लगेगा। हाँ वो अलग बात है, दोनों की मैग्नीट्यूड क्या रहेगी, सेम रहेगी, लेकिन डायरेक्शन दोनों क्या होंगी, अपोजिट होंगी। तो जो नेट फोर्स होगा वो कितना होगा, नेट फोर्स की अगर मैं बात करूँ, नेट फोर्स ऑन डाइपोल, ठीक है ना, कितना होगा, जीरो। क्यों? क्योंकि minus Q E magnitude by और प्लस क्यू ई दोनों क्या हैं, equal and opposite, zero net force होगा, ठीक है ना। तो ट्रांसलेटरी नेट फोर्स क्या हो गया हमारा, जीरो हो गया। लेकिन ये जो फोर्सेस हैं डाइपोल पे, देखिए अलग अलग पॉइंट पे लग रहे हैं, ये इस पॉइंट पे लग रहा है प्लस क्यू वाले चार्ज पे इधर फोर्स लग रहा है और माइनस क्यू वाले चार्ज पे इधर फोर्स लग रहा है। तो क्या होता है यहाँ पे एक कपल ऑफ फोर्स क्या हो रहा है, क्रिएट हो रहा है। क्या हो रहा है, कपल ऑफ फोर्स क्रिएट हो रहा है, जो कि अलग अलग पॉइंट पे लग रहा है, है ना, कुछ डिस्टेंसेस पे। तो इसकी वजह से क्या होता है, टॉर्क क्रिएट होता है। तो क्या होता है, due to couple of force. अब कपल ऑफ फोर्स का मतलब ये हुआ कि अलग अलग पॉइंट पे क्या लग रहे हैं, फोर्स लग रहे हैं, मैग्नीट्यूड उनका सेम है लेकिन अलग अलग पॉइंट पे लग रहे हैं, तो वहाँ पे कपल ऑफ फोर्स क्रिएट हो रहा है और इस वजह से क्या हो रहा है, टॉर्क क्रिएट होगा। Due to couple of force a torque is produced, ठीक है ना। एक टॉर्क प्रोड्यूस होता है डाइपोल के हिसाब से, डाइपोल के लिए, और वो टॉर्क क्या करता है, इसको रोटेट कराने में हेल्प करता है। कैसे क्या टॉर्क प्रोड्यूस होता है, कितना टॉर्क होता है, उसको देखते हैं। तो टॉर्क को हम फॉर्मूले वाइज देखें तो टॉर्क होता है हमारे पास, क्या होता है, एनी फोर्स, कौन से फोर्स, कपल में जो दो, दो फोर्स है हमारे, कपलिंग, कपल का मतलब दो फोर्स होगा, ठीक है। तो कपल में कोई भी एक फोर्स लेते हैं, any force and perpendicular distance, perpendicular distance between couple of force, between couple of force, okay. तो कोई भी एक फोर्स ले लेते हैं, मैग्नीट्यूड लेना हमको, तो हम Q into E एक फोर्स ले ले रहे हैं, ठीक है, ओके। एंड डिस्टेंस बिटवीन जो कपल ऑफ फोर्स उनके बीच की डिस्टेंस लेनी, कौन सी परपेंडिकुलर। देखिए एक फोर्स इधर लग रहा है, एक फोर्स इधर लग रहा है, अब इन दोनों फोर्स के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो होगी वो ये होगी, ठीक है ना, कौन सी, टू एल साइन थीटा, ठीक है ना। तो ये 90 डिग्री पे जो डिस्टेंस आ रही है वो कितनी आ रही है, टू एल साइन थीटा। तो ये हमारे पास कितना हो गया, टू एल साइन थीटा। तो हमारा टॉर्क का एक्सप्रेशन आ रहा है, टॉर्क कितना आ रहा है, Q E into two L sine theta. इसको अरेंज कर लेते हैं, तो अरेंज करके क्या आएगा ये, हम इसको ऐसे लिख रहे हैं ई, है ना, ये हो जाएगा क्यू इंटू टू एल, एक साथ ले लिया हमने, साइन थीटा, ओके। तो फाइनली कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा हमारे पास ई और ये हो जाएगा पी साइन थीटा। इसको और अरेंज कर लेते हैं तो टॉर्क कितना हो जाएगा हमारा, टॉर्क हो जाएगा पी ई साइन थीटा। अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखें तो वेक्टर फॉर्म में क्या हो जाएगा, पी क्रॉस ई, क्या हो जाएगा, पी क्रॉस ई, क्योंकि ऐसा होता है ना, ए क्रॉस बी जो होता है हमारा वेक्टर फॉर्म, वो क्या होता है, A B sine theta and N cap, ठीक है। यहाँ पे एन कैप भी दिखा सकते हैं हम लोग, एन कैप, ठीक है ना। एन कैप का मतलब होता है कि ये एक जो unit normal, unit normal vector है वो इन दोनों को क्या परपेंडिकुलर है, इनके जो प्लेन है उनके परपेंडिकुलर है, ठीक है। बट यहाँ पे नीड नहीं है, बस अगर आप दिखाना चाहो दिखा सकते हो। जैसे ए क्रॉस बी होता है, A B sine theta N cap, तो एन कैप क्या होता है जनरली, ए बी का जो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर यूनिट नॉर्मल वेक्टर होता है, ठीक है, ओके। सो टॉर्क जो है वो कितना आया, P cross E, N cap कह सकते हैं इसको, है ना। अब जो टॉर्क है इसको टॉ से लिखते हैं, अगर मैं इसको वेक्टर फॉर्म में लिख रहा हूँ तो ये हो जाएगा पी क्रॉस ई, ठीक है ना, और क्या एन कैप। अब यहाँ पे डायरेक्शन की अगर हम बात करें, डायरेक्शन क्या होगी टॉर्क की, तो देखिए डायरेक्शन क्या होगी, दोनों के परपेंडिकुलर, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि डायरेक्शन क्या है, एन कैप शो कर रहा है। और एन कैप क्या होगा, जो पी और ई का जो प्लेन है ना, उस पी और ई के प्लेन के नॉर्मल में जो लाइन जा रही होगी, नॉर्मल जो वेक्टर जा रहा होगा, उधर क्या होगी, टॉर्क की डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो एन क्या होता है हमारा, N cap unit normal vector for plane of P and E, मतलब जो डाइपोल मोमेंट होगा और जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उनके प्लेन के परपेंडिकुलर एक वेक्टर जा रहा होगा, उसको क्या बोलेंगे, यूनिट नॉर्मल वेक्टर। तो टॉर्क की डायरेक्शन को डिसाइड करेगा, ठीक है। अब बात हो रही है कि ये तो चलो एक्सप्रेशन आ गया हमारा, ठीक है। अगर मैं, अ, टॉर्क को पी ई साइन थीटा की फॉर्म में देखता हूँ तो डेफिनेटली अगर मैं बात करूँ कि, अ, मेरा जो डाइपोल है, ठीक है, डाइपोल है, उस पर मैक्सिमम टॉर्क कब लगेगा, मैक्सिमम टॉर्क। तो मैक्सिमम टॉर्क के लिए हमारा जो साइन थीटा है, साइन थीटा वो क्या होना चाहिए, साइन 90, जिसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है 1। तो उस केस में क्या हो जाएगा टॉर्क हमारा, उस केस में टॉर्क क्या हो जाएगा मैक्सिमम, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा हमारा P E sine theta value 1 हो गई, तो ये जाएगा आपके पास पी इंटू ई, ठीक है ना। तो ये मैक्सिमम टॉर्क आ गया। ओके, अगर थीटा हम जीरो लेते हैं, अगर थीटा कितना लें जीरो, तो साइन जीरो हमारा जीरो हो जाएगा। तो उस केस में टॉर्क कितना आएगा, उस केस में टॉर्क कितना आएगा, पी ई साइन जीरो की वैल्यू जीरो, यहाँ पे जीरो, तो उस केस में टॉर्क कितना आएगा जीरो, ठीक है। ओके, अब देखिए अगर यहाँ पे बात की जाए कि टॉर्क जीरो आएगा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि थीटा की वैल्यू क्या जीरो है। इसका मतलब जो डाइपोल है वो अलाइंड है क्या, किसके अलाइंड है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, मतलब डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड में ही डाइपोल क्या हो गया, अलाइंड हो गया, मतलब इस तरह से अलाइंड हो जाएगा वो, ठीक है, minus Q and plus Q, ठीक है। तो उस समय जो थीटा होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। और ये होता भी नेचुरली, अगर आप डाइपोल को रिलीज़ कर दो, ठीक है ना, तो वो क्या करेगा, अपने आप को अलाइन कर लेगा in the direction of, in the direction of electric field. वो नेचुरली क्या करेगा, अपने आप को अलाइन कर लेगा और क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा, मतलब उस पर अब जो टोटल फोर्स है वो भी जीरो हो जाएगा, टॉर्क भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिचुएशन होती है कि नेचुरली क्या करता है, डाइपोल अपने आप को अलाइन कर लेता है। मैक्सिमम टॉर्क हमने देखा, मैक्सिमम का आ रहा है थीटा नाइन्टी होता है, और मिनिमम कब आ रहा है, जब थीटा हमारा जीरो होता है, ठीक है ना। ओके ओके सो यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो डाइपोल है वो क्या कर रहा है, अपने आप को अलाइन कर रहा है। अगर हम उसको फ्रीली, अ, रिलीज़ कर रहे हैं तो थीटा कितना आएगा वहाँ पे, जीरो, और उस सिचुएशन में क्या होगा, डाइपोल अपने आप को अलाइन कर लेगा फ्रीली और वहाँ पे टॉर्क क्या हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये था कुछ डाइपोल के टॉर्क के बारे में, जो कि हमने एक जनरल एक्सप्रेशन को कैलकुलेट किया, जनरल एक्सप्रेशन को निकाला, ठीक है ना।